Hello guys, welcome to exam favourite. Exam favourite channel में आपका फिर से स्वागत है। और आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आप जब वीडियो देखेंगे तो आपको धीरे धीरे समझ में आने लगेगा, ठीक है। धीरे धीरे नहीं, बहुत जल्दी समझ में आएगा, क्योंकि इजीली आपको इमेज क्रिएट करके भी बताया गया है, ठीक है। आपको इमेज के साथ में विथ डिटेल के साथ में आपको mcq भी कराए जाएंगे और इम्पोर्टेंट, इतने इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, आप देखेंगे तो आपको फील होगा, ठीक है। पद्म पुरस्कारों के सारे प्रश्न महत्वपूर्ण जानकारी के साथ में आपको देखने को मिलेंगे। लगभग हम सारे पद्म पुरस्कार, जैसे कि आपके चार नागरिक पुरस्कार, पद्म पुरस्कार, ठीक है, कौन कौन से, भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, ठीक है। इसके जो सारे महत्वपूर्ण जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, हमने सारी कोशिश की है और ये सारे क्वेश्चन आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिलेंगे। आपको ध्यान से देखना है और आपको नोट करते हुए चलना है, ठीक है। चलते हैं, हम स्टार्ट करते हैं क्लास। और ये रहा आपका पहला सवाल, 2021 में कुल कितने पद्म पुरस्कार दिए गए हैं? और इसके लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं, 119, 121, 129 और 131। तो इस क्वेश्चन के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, अर्थात 119 इसके लिए राइट आंसर होगा, ठीक है। बात करेंगे हम इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट की, तो 8 नवंबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए हैं, ठीक है, जिसमें कुल 119 लोगों को यह पुरस्कार दिए गए। बात करें अगले पॉइंट की, तो पद्म भूषण 10 लोगों को प्रदान किए गए। बात करें पद्म विभूषण की, तो पद्म विभूषण 7 लोगों को प्रदान किए गए और पद्मश्री की बात करें तो 102 लोगों को प्रदान किए गए, ठीक है। बात करेंगे इसके बाद कि जिसमें <clears throat> टोटल 119 टोटल 119 पद्म पुरस्कार थे, जिसमें से 29 महिलाओं को दिए गए और उनब्बे मतलब 89 पुरुषों को दिए गए और एक जिसमें से ट्रांसजेंडर भी शामिल थी, ठीक है। बात करेंगे हम अगले क्वेश्चन की। हाँ, बात करें इमेज की, तो देख पाएंगे यहाँ पर आप पद्म विभूषण किस प्रकार से दिखाई देता है, ठीक है। पद्म विभूषण सबसे पहले भारत रत्न, ठीक है, उसके बाद में सेकंड नंबर पर लगता है पद्म विभूषण का, थर्ड नंबर होता है, थर्ड नंबर पर होता है पद्म भूषण और फोर्थ नंबर पर होता है पद्मश्री। मतलब कि सबसे बड़ा कौन सा होता है, भारत रत्न। सेकंड नंबर पर जो होता है उससे थोड़ा छोटा होता है पद्म विभूषण और थर्ड नंबर पर होता है पद्म विभूषण जो कि पद्म भूषण से थोड़ा छोटा होता है, ठीक है। <clears throat> और उसके बाद होता है पद्मश्री जो सबसे छोटा होता है, ठीक। बात करेंगे हम अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा पद्म पुरस्कार नहीं है? और इसके लिए ऑप्शन आपके सामने में चार दिए गए हैं, पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण। ये पद्मा नहीं, पद्म विभूषण है, ठीक है। और लास्ट ऑप्शन है आपका उपयुक्त सभी।
तो इनमें से कौन सा पद्म पुरस्कार है बोला गया है, ठीक है, माफ़ी चाहेंगे, नहीं बोला था मैंने, ठीक है। इनमें से कौन सा पद्म पुरस्कार है, तो इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा बिल्कुल उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि पद्म पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण ये तीनों ही पद्म पुरस्कार है, ठीक है। बात करेंगे हम आगे इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट की, तो यह भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान में से एक है। बात करें आगे, पद्म पुरस्कारों की घोषणा प्रतिवर्ष गणतंत्र दिवस 26 जनवरी के दिन की जाती है, ठीक है। दिए जाने वाले क्षेत्र मतलब किस क्षेत्र में पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं आपके, तो वो है कला के क्षेत्र में, समाज सेवा के क्षेत्र में, लोक कार्य में, विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, व्यापार और उद्योग के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में, खेलकूद के क्षेत्र में और सिविल सेवा आदि क्षेत्रों में दिए जाते हैं। कौन से पुरस्कार? पद्म पुरस्कार। बात करेंगे आगे, तो जो पद्मश्री पुरस्कार है यह किसी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। पद्म भूषण जो पुरस्कार है वह उच्च क्रम की विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है और जो पद्म विभूषण है वह साधा असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किए जाते हैं। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, तो सर्वप्रथम किस वर्ष पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए थे? तो इसके लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौपन और उन्नीस सौ पचपन। तो इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ चौपन, ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ठीक है। बात करेंगे हम आगे इसके इंपॉर्टेंट, माफ़ी चाहेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें नहीं लिखे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ की, 2021 में कितने व्यक्तियों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, 29, 31, 07 और 16। तो इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा वो होगा कि पद्म विभूषण कितने लोगों को सम्मानित किए गए हैं, ठीक है। तो इसके लिए जीरो सेवन राइट आंसर हो जाएगा, मतलब सात लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया 2021 में, ठीक है। बात करेंगे हम आगे इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट की, तो 2021 के सात पद्म विभूषण विजेताओं के नाम आप लिख पाएंगे, आप नोट कर लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। शिंजो आबे जो कि जापान के पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं, ठीक है। एस पी बाला सुब्रमण्यम जो कि गायक है, ठीक है। इन्हें इन्हें जो पद्म पुरस्कार मतलब कि पद्म विभूषण जो दिया गया वो मरणोपरांत दिया गया, ठीक है। उसके बाद बात करें हम <clears throat> थर्ड नंबर की, तो सुदर्शन साहू जो कि उड़ीसा के चर्चित मूर्तिकार है, ठीक है। प्रश्न इस प्रकार से भी बनता है कि जो सुदर्शन पद्म विभूषण से सम्मानित सुदर्शन साहू किस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, ठीक है, या किस क्षेत्र से है, ठीक है, किस क्षेत्र से है, ठीक है। तो उसका राइट आंसर आपका होगा मूर्तिकार थे, ठीक है। बात करेंगे आगे फोर्थ नंबर की, तो नरेंद्र सिंह कृपाणी, ठीक है। फिफ्थ नंबर की बात करें तो बेल्ले मोनप्पा हेगड़े जो कि कर्नाटक के प्रसिद्ध हृदय रोगी विशेषज्ञ है, ठीक है। मौलाना वहीदुद्दीन खान जो कि भारतीय इस्लामी विद्वान हैं, ठीक है। और लास्ट में बात करें सातवें नंबर के, तो जो बीबी लाल जो कि पुरातत्वविद है, ठीक है। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, 2021 में कितने लोगों को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया? ठीक है, और इसके लिए आपके सामने में ऑप्शन दिए गए हैं 29, 19 और 10 और लास्ट ऑप्शन है आपका 56। तो बात करेंगे इसके राइट आंसर के ऑप्शन नंबर सी इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे हम आगे इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट की। तो ये रहे इम्पोर्टेंट पॉइंट कि 2021 के 10 पद्म विभूषण विजेताओं के नाम इस प्रकार से है, आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है, कृष्णन नायर शांति कुमारी कला से कला क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, जो कि केरल के रहने वाले हैं। ठीक है, बात करेंगे आगे चंद्रशेखर कंबरा साहित्य एवं शिक्षा से जुड़े हुए हैं, कर्नाटक से। ठीक है, बात करेंगे आगे हम सुमित्रा महाजन जो कि पब्लिक अफेयर से जुड़े हुए हैं और कहाँ से हैं, किस राज्य से, मध्य प्रदेश से। बात करेंगे आगे नृपेंद्र मिश्रा सिविल सर्विस से जुड़े हुए हैं, उत्तर प्रदेश से हैं। ठीक है, रजनीकांत देवीदास जो कि उद्योग से जुड़े हुए हैं, महाराष्ट्र से हैं। तरलोचन सिंह जो कि पब्लिक अफेयर्स से जुड़े हुए हैं, हरियाणा से हैं। बात करें आगे तरुण गोगोई, इन्हें मरणोपरांत पद्म भूषण दिया गया, ठीक है, जो कि पब्लिक अफेयर्स से जुड़े हुए हैं और असम के रहने वाले हैं। ठीक है, बात करेंगे आगे रामविलास पासवान जो कि इन्हें भी मरणोपरांत दिया गया, पब्लिक अफेयर्स से जुड़े हुए हैं, बिहार से हैं। ठीक है, केशुभाई पटेल मरणोपरांत, ठीक है, पब्लिक अफेयर्स गुजरात से जुड़े हुए हैं। और बात करेंगे लास्ट में कल्बे सादिक जो कि मरणोपरांत दिया गया, अध्यात्मकवाद से जुड़े हुए हैं और उत्तर प्रदेश से। ठीक है, बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, 2021 में कितने व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, 98, अट्ठानवे, एक सौ दो, एक सौ सत्रह और लास्ट ऑप्शन है आपका 119। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी 102। ठीक है, बात करेंगे हम आगे इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट की। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं दिए गए हैं, जो महत्वपूर्ण थे उनके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं। ठीक है, भारत का पहला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है और इसके लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और भारत रत्न और बात करेंगे हम पद्मश्री। तो अगर से आपने स्टार्टिंग में क्लास को सुना होगा तो बिल्कुल इसका राइट आंसर आपको पता होगा कि भारत का पहला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है, तो बिल्कुल Bharat Ratna option number C इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे हम भारत रत्न की, तो इस प्रकार से आपका भारत रत्न दिखाई देता है। ठीक है, भारत रत्न पुरस्कार है वो इस प्रकार से आपका शो करता है। ठीक है, बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है और ये भी आप बता पाएंगे, Bharat Ratna, option number B Padma Vibhushan, फिर दिया गया पद्म भूषण और फिर है पद्मश्री। तो बिल्कुल जो दूसरे नंबर का जो सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार होता है वो होता है आपका पद्म विभूषण। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसके लिए राइट आंसर होगा। बात करेंगे कि पद्म विभूषण किस प्रकार से दिखाई देता है, ये रहा आपका पद्म विभूषण। ठीक है, इस प्रकार से दिखाई देता है आपका पद्म भूषण, ये पद्म विभूषण। ठीक है, बात करेंगे हम अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्मश्री और पद्म भूषण। तो बिल्कुल जो तीसरे नंबर का राइट आंसर होगा, मतलब कि तीसरे नंबर का जो सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार आपका हो जाएगा वो होगा आपका पद्म भूषण। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसके लिए सही होगा, पद्म भूषण। बात करेंगे पद्म भूषण की, तो पद्म भूषण आपका इस प्रकार से दिखाई देता है। ठीक, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार कौन सा है? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और भारत रत्न। तो इसके लिए जो राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात पद्मश्री इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करें पद्मश्री की, तो पद्मश्री आपका इस प्रकार से दिखाई देता है। ठीक, बात करें हम अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, पद्म पुरस्कार में कितनी धनराशि प्रदान की जाती है? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, पाँच लाख, दस लाख, तीन लाख और लास्ट ऑप्शन यहाँ पे कोई धनराशि नहीं दी जाती है। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, कोई धनराशि नहीं दी जाती है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, पद्म पुरस्कार की घोषणा किस दिन की जाती है? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, शिक्षक दिवस, स्वतंत्र दिवस, गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती के दिन। तो ठीक है, तो इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा कि पद्म पुरस्कार की जो घोषणा है वो किस दिन की जाती है, वो की जाती है गणतंत्र दिवस 26 जनवरी के दिन की जाती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, पद्म पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं? तो इसके लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं, रक्षा मंत्री, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और राष्ट्रपति। तो बिल्कुल जो पद्म पुरस्कार है वो किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं, वो राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान किए जाते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसके लिए। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, पद्म पुरस्कार किस वर्ष नहीं दिए गए? तो इस क्वेश्चन के लिए जो आपके लिए राइट मतलब ऑप्शन दिए गए हैं चार ऑप्शन, 1977 से लेके 1980 तक, सेकंड ऑप्शन है नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टी थ्री से लेके 1997 तक, थर्ड ऑप्शन है उपयुक्त दोनों और लास्ट ऑप्शन है आपका उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा कि पद्म पुरस्कार किस वर्ष नहीं दिए गए, तो उसका राइट आंसर होगा उपयुक्त दोनों, अर्थात 1997 से लेके 1980 तक और 1993 से लेके 1970 तक आप मतलब कि पद्म पुरस्कार नहीं दिए गए। ठीक, बात करेंगे इसके यहाँ इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों। ठीक है, बात करेंगे आगे अगले क्वेश्चन की, कर्नाटक की आदिवासी महिला तुलसी गौड़ा को 2021 में कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया? तो इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री और फिर है इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा कि जो कर्नाटक की आदिवासी महिला तुलसी गौड़ा है उन्हें 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसके लिए। ठीक है, बात करेंगे तुलसी गौड़ा जी की, तो ये देख पाएंगे आप कि तुलसी गौड़ा जो कि कर्नाटक की आदिवासी महिला है जिन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। ठीक है, तुलसी तुलसी गौड़ा कभी स्कूल नहीं गई, ठीक है, लेकिन युवा इनसे सीखते हैं पर्यावरण को सहेजने की कला। अर्थात इन्हें किस क्षेत्र में दिया गया? पर्यावरण के क्षेत्र में दिया गया, ठीक है। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, अभिनेत्री कंगना रनावत को 2021 में कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया? ठीक है, और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, पद्म विभूषण, पद्म भारत रत्न, पद्मश्री और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, पद्मश्री। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसके लिए राइट आंसर होगा। बात करेंगे हम इसके image की, तो यह देख पा रहे हैं कंगना रनावत जी को 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। ठीक, ये हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी है। ठीक है, बात करें हम आगे अगले क्वेश्चन की, और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, कर्नाटक की किस ट्रांसजेंडर को 2021 में पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? और इसके लिए ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, सुनीता राय, कंगना बेदी, मजम्मा जोगाटी और अरुरम्मा गौड़ा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा, कर्नाटक की किस ट्रांसजेंडर को 2021 में पद्म पुरस्कार, मतलब पद्मश्री है, ठीक है, यहाँ पर माफी चाहेंगे, यहाँ श्री नहीं हुआ है, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया, उसके लिए राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मजम्मा जोगाटी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। ठीक है, बात करेंगे हम आगे इसके image की, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे मजम्मा जोगाटी जी को, और ये हमारे राष्ट्रपति, ठीक है, इन्हें पद्मश्री से नवाजा गया, ठीक, 2021 में। बात करेंगे आगे हम अगले क्वेश्चन की, भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल को कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में बिल्कुल दिए गए हैं, आप देख पा रहे हैं। तो ठीक है, इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पद्मश्री। अर्थात भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल को पद्मश्री से सम्मानित किया गया। ठीक, बात करेंगे आपकी image की, तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे हमारे भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी राम रानी रामपाल जी। ठीक, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, डायरेक्टर करण जौहर को कौन से पद्म पुरस्कार, पद नहीं है, ठीक है, पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री और इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा कि जो कि करण जौहर जी को दिया गया वो है पद्मश्री, ऑप्शन नंबर सी इसके लिए राइट आंसर होगा। बात करें हम आगे इसके image की, तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये हमारे करण जौहर जी, ठीक है, जिन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया, और ये हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी। ठीक, बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, भारतीय पैरा एथलीट के वाई के भारतीय पैरा एथलीट के वाई वेंकटेश को कौन से पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? यहाँ पर थोड़ा पद में दिया हुआ है, ठीक है, ये पद्म है, ठीक है, पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री और भारत रत्न। तो बिल्कुल के वाई वेंकटेश जी को पद्मश्री से सम्मानित किया गया, ऑप्शन नंबर सी इसके लिए राइट आंसर होगा। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हमारे के वाई वेंकटेश जी को आप देख पा रहे होंगे, जो कि हमारे भारतीय पैरा एथलीट है, ठीक है, और ये हमारे राष्ट्रपति।
बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका आगे। मंगलुरु के, मंगलूर, मैंगलोर, मंगलुरु एक ही है, ठीक है, कर्नाटक में होता है, ठीक है। मंगलुरु के अड़सठ वर्षीय फल विक्रेता हरेकाला हजब्बा को 2021 में कौन से पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अब यहाँ पे पद में दिया है, लेकिन आप समझदार हो चुके हैं अभी तक के, देख पाएंगे और समझ पाएंगे, ठीक है। ये पद्म है, ठीक है, पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर आपका हो जाएगा, हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बात करेंगे हम हरे काला हजब्बा जो कि संतरा फल विक्रेता थे, फल विक्रेता संतरा बेचते थे, ठीक है। तो बात करेंगे इसके राइट आंसर की, आपका हो जाएगा पद्मश्री, ठीक है। हम आप यहाँ पे आप इमेज देख पाएंगे, ये रहे आपके फल विक्रेता हरे काला हजब्बा जी, ठीक है, और ये रहे हमारे रामनाथ कोविंद राष्ट्रपति जी, ठीक है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा लावारिस लाशों के अंतिम संस्कार करने वाले मोहम्मद शरीफ को कौन सा पुरस्कार दिया गया? और इसके लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा कि जो कि मोहम्मद शरीफ को दिया गया वो है ऑप्शन नंबर डी पद्मश्री पुरस्कार, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर डी होगा पद्मश्री पुरस्कार, ठीक है। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मोहम्मद शरीफ जी को और ये हमारे राष्ट्रपति जी, ठीक, ये पद्मश्री, ठीक। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। 2021 में कितनी महिलाओं को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इस क्वेश्चन के लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं, 24, 29, 25 और 20 ए 31। तो बिल्कुल 2021 में 29 महिलाओं को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया, इसके लिए right answer option number B हो जाएगा, ठीक। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, भारत रत्न पुरस्कार सर्वप्रथम किस वर्ष दिया गया? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, 1 जनवरी 1950, 15 अगस्त 1999, 2 जनवरी 1954 और लास्ट ऑप्शन है आपका 2 फरवरी 1956। तो इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा अर्थात कि भारत रत्न पुरस्कार सर्वप्रथम किस वर्ष दिया गया, तो वो दिया गया आपका 2 जनवरी उन्नीस सौ चौपन, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसके लिए राइट आंसर होगा। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, सर्वप्रथम भारत रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और उसके बाद चंद्रशेखर वेंकटरमन और लास्ट ऑप्शन है आपका उपरोक्त सभी। तो भारत सर्वप्रथम भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले ये तीनों थे, अर्थात कि इसके लिए जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी होगा, ठीक है। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, भारत रत्न पुरस्कार सबसे पहले किसके द्वारा प्रदान किए गए?
ठीक है, तो इसके लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, राष्ट्रपति Rajendra Prasad, option number C है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑप्शन नंबर डी है प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा अर्थात कि भारत रत्न पुरस्कार सबसे पहले किसके द्वारा प्रदान किए गए, तो वो किए गए राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी इसके लिए राइट आंसर होगा। ठीक है, बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, भारत रत्न पुरस्कार किस आकार का होता है? तो आपने अगर से देखे हैं इमेज तो बिल्कुल इसके लिए राइट आंसर आप कर पाएंगे। सिक्के की तरह, पीपल के पत्ते की तरह, पृथ्वी की तरह गोल, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा अर्थात कि भारत रत्न पुरस्कार किस आकार का होता है, तो पीपल के पत्ते की तरह होता है। आप यहाँ पर इमेज देख पाएंगे, ये रही आपकी इमेज। ठीक है, देख पा रहे हैं आप कि भारत रत्न पुरस्कार है <clears throat> वो देख पाएंगे पीपल के पत्ते की तरह दिखाई देता है। ठीक है, तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। बात करेंगे हम अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, भारत रत्न पुरस्कार में कितने रुपयों की राशि दी जाती है? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, एक करोड़, पचास लाख, दस लाख और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। भारत रत्न पुरस्कार की बात करें तो सर्वोच्च रत्न है, सर्वोच्च पुरस्कार है हमारे भारत का, नागरिक पुरस्कार है। ठीक है, भारत रत्न पुरस्कार में कोई राशि प्रदान नहीं की जाती है। ठीक है, बात करेंगे, हाँ इसके राइट आंसर इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी होगा, इनमें कोई भी धनराशि नहीं दी जाती है। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, सबसे युवा व्यक्ति कौन है जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया? और इसके लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं, अटल बिहारी वाजपेयी, सचिन तेंदुलकर, प्रणब मुखर्जी और लास्ट ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा अर्थात सबसे युवा व्यक्ति सचिन तेंदुलकर जी है जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। कब किया गया? दो वर्ष 2013 में इन्हें सम्मानित किया गया, जब इनकी उम्र जो एज थी वो थी 40 वर्ष। ठीक है, <clears throat> इनकी एज थी 40 वर्ष और इन्हें 2013 में भारत रत्न से नवाजा गया। किन्हें? सचिन तेंदुलकर जी को, ठीक, जो कि क्रिकेटर है। ये आप यहाँ पर इमेज देख पा रहे होंगे। ठीक है, ये हमारे प्रणब मुखर्जी। ठीक है, अभी वर्तमान में राष्ट्रपति तो हमारे रामनाथ कोविंद जी है। ठीक है, बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन बने? ठीक है, मतलब सबसे पहले किसे दिया गया? तो इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं। खेल जगत की बात की जाए तो ठीक है, सर्वप्रथम नहीं बोला गया, यहाँ पर बोला गया कि सबसे पहले खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन बने? तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा बिल्कुल वो होगा आपका Sachin Tendulkar ji, option number C correct answer होगा।
और यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपका, एक वर्ष में अधिकतम कितने लोगों को भारत रत्न दिया जा सकता है? तो इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, तीन लोगों को, पाँच लोगों को, सात लोगों को या फिर नौ लोगों को। तो बिल्कुल एक वर्ष में अधिकतम तीन लोगों को ही भारत रत्न दिया जा सकता है, मतलब दिया जाता है, ठीक है। इसके लिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, तीन लोगों को, ठीक। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, भारत रत्न पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर के ऑप्शन दिए गए हैं, रक्षा मंत्री के द्वारा, प्रधानमंत्री जी के द्वारा, राष्ट्रपति जी के द्वारा और लास्ट ऑप्शन है गृह मंत्री के द्वारा। तो बिल्कुल जो भारत रत्न पुरस्कार है वो राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान किए जाते हैं, जो कि तीनों सेनाओं तीनों सेनाओं के प्रमुख होते हैं, अर्थात जल, वायुसेना, थल सेना और जल सेना, ठीक है। जल सेना, वायुसेना और थल सेना तीनों के प्रमुख कौन होते हैं? राष्ट्रपति जी, ठीक है, जिनके द्वारा भारत रत्न पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। तो इसके लिए राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति। बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, भारत रत्न पुरस्कार किस रंग के फीते में पहनाया जाता है? अगर से आपने पिछला पिछली इमेज भारत रत्न की देखी होंगी तो ठीक है, इसका आंसर आप बिल्कुल बता पाएंगे। तो इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन चार दिए गए हैं, लाल, सफ़ेद, हरा और नीला। यहाँ कहा जा रहा है कि भारत रत्न पुरस्कार जो है उसमें किस रंग के फीते का यूज़ किया जाता है, ठीक है, मतलब वहाँ पे जो फीता होता है वो किस रंग का होता है। तो इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका सफ़ेद रंग, ऑप्शन नंबर बी इसके लिए राइट आंसर होगा। और यहाँ पर आप देख पाएंगे फीते का कलर, ये रहा आपका फीते का कलर, सफ़ेद कलर, ठीक है। भारत रत्न पुरस्कार किस रंग के फीते में पहनाया जाता है? तो वो पहना जाता है आपका सफ़ेद रंग का, ठीक है। <clears throat> हम चलेंगे अब अगले क्वेश्चन पर, और ये रहा अगला क्वेश्चन, भारत रत्न पुरस्कार अब तक कितने गैर नागरिकों को दिया जा चुका है? और इसके लिए आपके सामने में दिए गए हैं ऑप्शन दो, चार, छः और आठ। तो इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर होगा, अर्थात भारत रत्न पुरस्कार अब तक कितने गैर नागरिकों को दिया जा चुका है, तो वो दो गैर नागरिकों को दिया जा चुका है, अर्थात इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जीरो टू, ठीक। बात करेंगे आगे हम अगले क्वेश्चन की, भारत रत्न किन दो गैर नागरिकों को दिया जा चुका है, कौन कौन है, ठीक है, वो आपको मालूम होना चाहिए। ये ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने में, Nelson Mandela, Khan Abdul Ghaffar Khan, third option है आपका उपरोक्त दोनों, और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो भारत रत्न नेल्सन मंडेला और खान अब्दुल गफ्फार खान जी को दिया गया, अर्थात इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों, ठीक है। बात करें हम आगे तो यहाँ पर आप इमेज देख पाएंगे, ठीक है, आप यहाँ पर इमेज देख पा रहे होंगे, ये है हमारे नेल्सन मंडेला जी, ठीक है। शिक्षा सबसे इनकी मतलब इनके एक विचार है, शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार है जिससे आप दुनिया को बदल सकते हैं। किनका कथन है? नेल्सन मंडेला जी के। और यहाँ पर आप देख पाएंगे <clears throat> खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें सीमांत गांधी भी कहा जाता है, इनका जन्म 6 फरवरी 1890 को और मृत्यु 20 जनवरी अठारह वही उन्नीस सौ अट्ठासी को हुआ, ठीक।
बात करेंगे हम अगले क्वेश्चन की और यह रहा आपका अगला क्वेश्चन, भारत रत्न से सम्मानित पहली भारतीय महिला कौन थी? और इसके लिए आपके सामने में चार ऑप्शन दिए गए हैं, सोनिया गांधी, लता मंगेशकर, इंदिरा गांधी और सरोजनी नायडू। तो बिल्कुल भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला वो है सरोजनी, ये माफ़ी चाहूँगा Indira Gandhi, option number C इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, पहली महिला जो भारतीय जिन्हें भारत रत्न दिया गया, किन्हें? इंदिरा गांधी जी को। ठीक है, तो इसके लिए राइट आंसर होगा आपका option number C Indira Gandhi. बात करेंगे image की तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इन्हें पहली महिला है जिन्हें भारतीय भारत रत्न से सम्मानित किया गया। ठीक है, ये भारत रत्न और ये रही आपकी इंदिरा गांधी जी। ठीक है, बात करेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की, तो पहली बार मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार किसे दिया गया? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल बहादुर शास्त्री, अब्दुल कलाम और इंदिरा गांधी। तो पहली बार मरणोपरांत मतलब मरने के बाद पश्चात भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया? तो वो किया गया लाल बहादुर शास्त्री जी को। तो इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा आपका वो हो जाएगा option number B Lal Bahadur Shastri. और यहाँ पर आप image देख पाएंगे, ये रहे हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी, ठीक है, जिनका जन्म वाराणसी में हुआ था। ठीक है, <clears throat> और इनका मतलब ये एक नारा है जय जवान जय किसान, आपने सुना होगा, वो लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा ही दिया गया है। ठीक है, बात करें इनके जन्म की तो 2 अक्टूबर 1904 का लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म हुआ और जनवरी 11 जनवरी 1966 को इनकी मृत्यु। ठीक, बात करेंगे हम अगले क्वेश्चन की और ये रहा हमारे क्लास का second last question, Bharat Ratna पाने वाले प्रथम गैर नागरिक कौन थे? और इसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने में दिए गए हैं, Khan Abdul Ghaffar Khan, Nelson Mandela, Jeff Bezos और लास्ट ऑप्शन है आपका बिल गेट्स। तो बिल्कुल इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका खान अब्दुल गफ्फार खान, अर्थात ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। और आप यहाँ पर image देख पा रहे हैं खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें कि सीमांत गांधी भी कहा जाता है। ठीक, बात करेंगे हम हमारे क्लास के लास्ट क्वेश्चन की। अगर से चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको पद्म पुरस्कार से संबंधित सारे MCQ important point image के साथ में आपको दिखाए गए हैं। अगर से वीडियो आपको पसंद आता है तो बिल्कुल आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को ऑल करते हुए चलेंगे। ठीक है, और ये रहा हमारे क्लास का लास्ट क्वेश्चन, भारत रत्न पाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? और <clears throat> इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं नरेंद्र मोदी, भारत रत्न पाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री पूछा गया, ठीक है, नरेंद्र मोदी, जवाहरलाल नेहरू और अटल बिहारी वाजपेयी और लास्ट ऑप्शन है आपका मनमोहन सिंह। तो बिल्कुल भारत रत्न पाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री जो थे वो थे आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, अर्थात इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। बात करेंगे हम आगे, आप यहाँ पर image देख पाएंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की, ठीक है, ये रहे हमारे भारत के <clears throat> प्रधानमंत्री, पहले प्रधानमंत्री, ठीक है, ये रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है। बात करें इनके जन्म की, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। इनका जन्म 14 नवंबर 1889 को हुआ, ठीक है। जन्म स्थान की बात करें तो जन्म स्थान प्रयागराज, इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में हुआ, ठीक है। बात करें इनके पिताजी का नाम मोतीलाल नेहरू, माताजी का नाम स्वरूप रानी नेहरू और जीवन संगनी अर्थात इनकी वाइफ अर्थात पत्नी कमला नेहरू और बच्चे का नाम इंदिरा गांधी, ठीक है। पुरस्कार भारत रत्न कब दिया गया? 1955 में। मृत्यु इनकी हुई है 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ, नाइनटीन सिक्सटी फोर को, और जो मृत्यु हुई है वो हार्ट अटैक से, मतलब कि दिल का दौरा पड़ने से इनकी मृत्यु हुई है, ठीक है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर से चैनल पर आप नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार से आपको इम्पोर्टेंट टॉपिक पर वीडियो उपलब्ध होंगे, ठीक है। Thank you so much.